चुनाव आयोग द्वारा शिवसेना और उसके चुनाव चिन्ह फ्रीज किए जाने के बाद में ठाकरे ने नए कुछ चिन्ह और पार्टी के नाम चुनाव आयोग को भेजे थे, जिसके बाद में एकनाथ शिंदे से उम्मीद की जा रही थी कि वो भी बहुत जल्द अपने गुट के लिए पार्टी का नाम और चुनाव चिन्ह भेजेंगे। लेकिन शिंदे ने ऐसा कारनामा किया है जिसकी वजह से uddhav thackeray खेमे में फिर से हड़कंप मचा हुआ है। एकनाथ शिंदे बार-बार अपने कारनामों से ये दिखा रहे हैं कि वो किसी भी कीमत पर uddhav thackeray की राजनीतिक राह में रोड़ा डालते रहेंगे। इसके अलावा दोस्तों एक और बड़ी खबर है। दरअसल uddhav thackeray के बड़े नेता पर केस दर्ज किया गया है। ठाकरे के कौन से नेता पर अब गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है, किसके खिलाफ में केस दर्ज किया गया है और अब शिंदे ने क्या खेला कर दिया है जिसकी वजह से ठाकरे की नींद उड़ी हुई है, इन दोनों ही मुद्दों पर हम सिलसिलेवार तरीके से चर्चा करेंगे। लेकिन रिपोर्ट में आगे बढ़ें उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। चुनाव आयोग से दोस्तों इस वक्त बड़ी खबर आ रही है कि uddhav thackeray और एकनाथ शिंदे गुट की ओर से चुनाव आयोग को शिवसेना के जो नए नाम और निशान भेजने के लिए कहा गया था, फिर उनके तरफ से जो भेजे गए हैं उनमें से दो विकल्प ऐसे हैं जो कि एक समान हैं। जानकारी मिली है कि दोनों गुटों ने ही त्रिशूल और उगता हुआ सूरज के विकल्प रखे हैं। आपको बता दें कि uddhav thackeray गुट ने त्रिशूल, उगता हुआ सूरज और मशाल के विकल्प रखे हैं, तो वहीं एकनाथ शिंदे गुट ने त्रिशूल, उगता हुआ सूरज और गदा के चुनाव चिन्हों के विकल्प दिए हुए हैं। ऐसे में त्रिशूल और उगता हुआ सूरज एक समान होने के कारण चुनाव आयोग उद्धव को मशाल या फिर एकनाथ शिंदे को गदा का चुनाव चिन्ह दे सकता है। इस तरीके के स्पेकुलेशंस लग रहे हैं। त्रिशूल और उगता सूरज चुनाव चिन्ह दोनों ही पार्टियों की तरफ से, सॉरी, दोनों ही गुटों की तरफ से उसकी मांग की गई है। दोनों की एक समान मांग होने के कारण चुनाव आयोग उगता सूरज और त्रिशूल को छोड़ सकता है। उद्धव गुट को उनका तीसरा विकल्प मशाल तो एकनाथ शिंदे गुट को उनका तीसरा विकल्प गदा चुनाव चिन्ह जो है दिया जा सकता है। हालांकि मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से खबरें जो निकलकर सामने आ रही हैं उसके मुताबिक यह भी कहा जा रहा है कि दोनों ही गुटों के लिए बचे हुए चुनाव चिन्ह मशाल और गदा चुनाव आयोग के दिए हुई सूची में न होने के कारण कोई दूसरे भी निशान दिए जा सकते हैं। हालांकि शिवसेना की नई पहचान को लेकर के अब अंतिम फैसला चुनाव आयोग को ही करना होगा। इसके अलावा दोस्तों महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के खिलाफ कथित तौर पर आपत्तिजनक टिप्पणी करने के मामले में औरंगाबाद में शिवसेना नेता चंद्रकांत खैर के खिलाफ में पुलिस ने केस दर्ज किया है। पुलिस ने यह केस एकनाथ शिंदे के गुट के नेता और जिला इकाई प्रमुख राजेंद्र जंजाल की शिकायत के आधार पर औरंगाबाद के सतारा पुलिस थाने में दर्ज किया है। औरंगाबाद लोकसभा क्षेत्र के पूर्व सांसद खैरे को uddhav thackeray का काफी करीबी और वफादार माना जाता रहा है। प्राथमिकी में कहा गया है कि खैरे ने मीडिया कर्मियों से बातचीत के दौरान एकनाथ शिंदे, जो कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं, उनके खिलाफ में आपत्तिजनक टिप्पणी की थी।
एक क्षेत्रीय समाचार चैनल के साथ अपने इंटरव्यू में खेरे ने दावा किया कि अगर शिंदे के गुरु और दिवंगत शिवसेना नेता आनंद दिघे जीवित होते तो वो एक देशद्रोही के नाते शिंदे को उल्टा लटका करके उनकी पिटाई करते। ये आप समझ सकते हैं कि महाराष्ट्र के जो मौजूदा मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, उनके लिए किस तरीके की घटिया भाषा का इस्तेमाल। शिवसेना नेतृत्व के खिलाफ शिंदे के विद्रोह के कारण इस साल जून में uddhav thackeray के नेतृत्व वाली maha vikas aghadi यानी कि mva की सरकार गिर गई थी। एक पुलिस अधिकारी ने कहा कि जांजल ने अपनी शिकायत में कहा है कि खेरे ने पहले भी मुख्यमंत्री के खिलाफ में आपत्तिजनक टिप्पणियां की थी। शिकायत में कहा गया है कि खेरे ने असंसदीय भाषा का इस्तेमाल कर मुख्यमंत्री की छवि को कहीं ना कहीं धूमिल करने की कोशिश की है, जिसे न तो समाज दरअसल एक्सेप्ट कर सकता है और ना ही संविधान इसकी इजाजत देता है। अधिकारी ने दावा किया कि cm शिंदे के खिलाफ खेरे की टिप्पणी पर आपत्ति जताते हुए जांजल ने औरंगाबाद पुलिस कमिश्नर से शिकायत दर्ज कराने के लिए संपर्क किया था, जिसके बाद में सीनियर पुलिस अधिकारियों के निर्देश पर वो औरंगाबाद के सतारा पुलिस स्टेशन गए और शिकायत दर्ज करवाई गई। खेरे के खिलाफ में धारा 135 ए वन बी धर्म, जाति, जन्म स्थान, निवास, भाषा आदि के आधार पर विभिन्न समूहों के बीच शत्रुता को बढ़ावा देना, धारा एक सौ नवासी जनता को चोट पहुंचाने की धमकी के तहत प्राथमिकी दर्ज की गई है। इसके साथ-साथ पुलिस ने और भी कई धाराओं का दरअसल इस्तेमाल किया गया है, यानी कि जो uddhav thackeray के बहुत ही करीबी नेता हैं खेरे, उनकी मुश्किलें बढ़ सकती हैं, क्योंकि उन्होंने मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के खिलाफ में जिस तरीके के घटिया अल्फाजों का इस्तेमाल किया है, जिस तरीके की घटिया हरकत की है, इसी वजह से कई धाराओं के तहत उनके खिलाफ में जो है मामला दर्ज किया गया है। आपको बता दें कि प्राथमिकी में यह कहा गया है कि वो पहले भी दरअसल जो भाषा की मर्यादा है, जो भाषा की मर्यादा की सीमा है, दरअसल उसको लांघ चुके हैं, लिहाजा अब ये बर्दाश्त नहीं किया जा सकता, इसलिए उनके खिलाफ में ये केस दर्ज होना बहुत ही ज्यादा जरूरी था। तो uddhav thackeray के बहुत ही करीबी माने जाने वाले नेता खेरे के खिलाफ में पुलिस में केस दर्ज किया गया है। उनके ऊपर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है और बहुत जल्द उनके खिलाफ में पुलिस बड़ा एक्शन भी ले सकती है, यानी कि खेरे की गिरफ्तारी भी हो सकती है। तो uddhav thackeray को एक और 11,000 वोल्ट का झटका लगेगा। वहीं जो shiv sena को लेकर के नया नाम रखने को लेकर के और जो चुनाव चिन्ह को लेकर के दरअसल जो राजनीतिक बवाल है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है। लग रहा है कि एकनाथ शिंदे इस राजनीतिक द्वंद्व को, इस राजनीतिक लड़ाई को बहुत ही लंबा खींचने वाले हैं, जिसकी वजह से पहले uddhav thackeray की तरफ से तीन चिन्ह दरअसल चुनाव आयोग को भेजे जाते हैं। ठीक उसके बाद में एकनाथ शिंदे ने आज एक बजे से पहले पहले ऐसे नाम सजेस्ट कर दिए जिनमें से जो दो नाम हैं वो uddhav thackeray ने जो भेजे हैं उससे सिमिलर हैं।
एक जो नाम है वो दरअसल बताया जा रहा है कि अलग है, जो कि गदा उन्होंने भेजा। तो ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि एकनाथ शिंदे को गदा दिया जा सकता है। इसके अलावा जो राजनीतिक गलियारों में चर्चा है वो ये भी है कि अगर इनकी तरफ से जो लिस्ट भेजी गई है नामों की, अगर चुनाव आयोग के पास में अगर वो चिन्ह नहीं रहता है जिसका ये दरअसल मांग कर रहे हैं, क्योंकि मांग तो इनकी तरफ से वो की जा रही जो कि कॉमन है दोनों के बीच में, तो ऐसे में चुनाव आयोग के लिए बहुत ही कठिन परिस्थिति होगी, बहुत ही विकट परिस्थिति होगी कि वो फैसला क्या लें। तो चुनाव आयोग ऐसा भी कर सकता है, उनके पास में दरअसल ये प्रोविजन है और चुनाव आयोग के पास में अधिकार है कि जो भी uddhav thackeray खेमे और एकनाथ शिंदे खेमे की तरफ से जो चिन्ह दरअसल सजेशन के तौर पर दिए गए, जो मांग की गई है कि हमें इनमें से कोई भी एक चिन्ह दे दीजिए, तो उस उन चिन्हों को दरअसल कंसीडर न करते हुए दूसरा कोई भी चुनाव चिन्ह एकनाथ शिंदे और uddhav thackeray दोनों को अलग-अलग प्रोवाइड करवाया जा सकता है चुनाव आयोग की तरफ से। यह भी देखने वाली बात होगी कि अगर चुनाव आयोग कोई बड़ा चुनाव चिन्ह देता है तो दोनों गुट में कौन-कौन सा चुनाव चिन्ह दिया जाता है। इसके अलावा जो एकनाथ शिंदे ने सिमिलर नाम भेज करके कहीं ना कहीं महाराष्ट्र के राजनीतिक गलियारों में एक बार फिर से हड़कंप मचा दिया है, uddhav thackeray का कह सकते हैं कि बुरी तरीके से जीना हराम कर दिया है। और uddhav thackeray दरअसल बार-बार ये प्रहार कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से उनकी तरफ से जो नाम भेजे गए थे, हर नाम में बाला साहेब ठाकरे के नाम का जिक्र होना, कहीं ना कहीं जो पोलराइजेशन की दरअसल वो थी वो करने की कोशिश की गई है uddhav thackeray की तरफ से, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। तो एकनाथ शिंदे ने भी नहले पर दहला चल दिया, जिसकी वजह से अब राजनीतिक घमासान मचा हुआ है। तो अब ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि फाइनल जो कॉल है वो चुनाव आयोग को ही लेना है, चुनाव आयोग ही ये डिसाइड करेगा कि किसे क्या दिया जाए। और अब ये देखने वाली बात होगी कि चुनाव आयोग की तरफ से क्या वर्डिक्ट आता है। जैसे ही इस पर कोई बड़ी खबर आएगी मैं तुरंत आपके बीच में लेकर हाजिर होऊंगा। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े मुद्दे के साथ में, कोई दूसरी बड़ी खबर के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें और जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं कोई बड़ी खबर लेकर आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले।